आज हम सीखेंगे गुजराती बटुगा की तरह बनाया जाता है तो चलिए शुरू करते हैं बनाने को गुजराती और मडवाडी में बहुत पसंद करते हैं वाला बटुगा तो मैं चलिए सीखाती हूँ जो डोरी लगा रहता है यह देखे एक अप्रे मैं पहले से कटिन की ह हूँ डबल ॠोड में लिए हूँ इसकी लंबाई 9 इंच है ज़ाएं में इसका 11 इंच है यह देखे 11 इंच है मैं इसका डबल कपड लगाएगी फ्रेंसे देखिए इस तरह मैं इसको लाइनाग दी हूँ गोलाई में निवे मैं कटिन करेगी इसको तो देखिए मैं पूरा लाइनिंग दे दी हूं कपड़े पर अभी मैं इसको कटिन करेगी डबल में इसको मैं जॉइंट कर लेगी डबल कपड़े में तो देखिए मैं जॉइंट कर ली हूं इस तरह इसको मैं जॉइंट कर ली हूं कि एफिनिए नीचे से पाफे मैं पहले इसको जॉइंट कर लेगी तो है तो पहरें ते देखिए औहीं मैं इसको जॉइंट करें और इसको भी लगाएगी है इसके उपर इसको भी लगाएगी इसके बाद में यह लगाएगी तो अभी मैं शुरू करते हूं इसको लगाने को चलिए बनाते हैं इसको इस तरह सिलाई मारने का तो यह देखिए कितना सुन्दर सा पोठली बनके तयार हो गई है तो यह देखिए फ्रेंड कितना सुन्दर सा पोठली बन गई है जो कि यह गुजराती और मडवारी में बहुत पसंद करते हैं यह देखिए यह देखिए गोल वाले में किस तरह बन गया कितना सुन्दर सा पोठली बनके तयार अभी मैं इसमें डोरी लगाएगी तो यह देखिए फ्रेंज यह देखिए तो हलो फ्रेंज यह देखिए मैं डबल डोरी लगाए हूँ इसको तो मैं इसको इस तरह खिच लेएगी यह देखिए इस तरह इसको रख देएगी इसको इस तरह लेकर इस तरह बान लेने का और आपकी पोटली बनके तैयार हो गई यह देखिए इतनी सुन्दर सी पोटली बनके तैयार हो गई है यह देखिए आपकी पोटली बनके तैयार हो झाल झाल